उधर लोकसभा में गुरुवार को रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव के भाषण के दौरान काफी ज्यादा हंगामा हो गया। दरअसल रेल मंत्री रेलवे में किए जा रहे सुधार और लोको पायलट को लेकर बनाई गई व्यवस्था के बारे में सदन को बता रहे थे, तभी किसी विपक्षी सांसद ने उन्हें रेल मंत्री कहकर ताना मारा। ये सुनकर आमतौर पर शांत रहने वाले अश्विनी वैष्णव भड़क गए और उन्होंने फटकार लगाते हुए चुप बैठने की हिदायत दी।
यू पी ए के कार्यकाल में एक सौ इकहत्तर के आसपास एक्सीडेंट्स साल के एवरेज होते थे, एक सौ इकहत्तर, वो करीब अड़सठ अड़सठ प्रतिशत sixty sixty eight percent sixty eight percent कम हुए हैं। अभी भी अध्यक्ष जी हमें उस पे हमें उस पे कहीं कोई संतोष नहीं करना चाहिए, कहीं भी संतोष नहीं करना चाहिए। पक्ष हो, विपक्ष हो, अपक्ष हो, कोई भी हो, हम सबको मिलके एक एक विषय पे, सेफ्टी के हर विषय पे पूरा दिल जी जान से, जितनी हमारी बुद्धि है, जितनी हमारी मेहनत है, जितना भी हम प्रयास कर सकते हैं वो पूरा प्रयास करना चाहिए। और वो प्रयास करने के लिए हम कटिबद्ध हैं, संकल्पबद्ध हैं और कैसे भी उसको हर तरीके से उसको रोकने का पूरा प्रयास रहेगा। इसमें कहीं कोई संशय नहीं है, कोई संशय नहीं है। अध्यक्ष जी, अध्यक्ष जी, अध्यक्ष जी जो इस तरह से बोल रहे हैं वो उनको पूछिए कि वो अट्ठावन साल के अपने राज में एक किलोमीटर पर भी ए टी पी क्यों नहीं लगा पाए, क्यों नहीं लगा पाए एक किलोमीटर भी ए टी पी? आज ये प्रश्न पूछने की हिम्मत करते हैं। अपने कार्यकाल को देखे, अपने गिरेबान में जाके, अपने गिरेबान में पहले झांक के बताएं। इसी हाउस में, इसी हाउस में ममता जी जब railway minister थी, वो अपने एक्सीडेंट के नंबर बताती थी, पॉइंट टू फोर से पॉइंट वन नाइन पे होने पर इतनी तालियां बजाते थे। आज पॉइंट वन नाइन से पॉइंट जीरो थ्री इंडेक्स होने पर आज इस तरह के आरोप लगाते हैं। क्या है ये बात?
पिछले साल ओडिशा में दो हज़ार तेईस में लगभग तीन सौ पैसेंजर्स की मृत्यु हुई बालासोर में, तो उसकी नैतिक जिम्मेवारी आज रेलवे मंत्री को देना चाहिए था। पिछले एक डेढ़ साल में रेलवे के हादसे बढ़ रहे हैं और मंत्री सिर्फ रील बनाने में व्यस्त। ये रेलवे मंत्री नहीं है, रील मंत्री है। ये रेलवे मंत्री नहीं है, डिरेलमेंट मंत्री है। और सिर्फ नैतिक तौर पर कि पिछले दो महीनों में जब चौदह चौदह लोगों की मृत्यु ही हुई, सत्तर लोगों की हत्या हुई, पिछले साल तीन सौ लोगों की मृत्यु ही हुई, उसी आधार पर उनको आज इस्तीफा देना चाहिए।
जिनकी जिम्मेदारी रेल बिछाने की हो और जिन्होंने एक इंच भी रेल ना बिछाई हो, हरियाणा जैसे प्रदेश में हम मांग रहे हैं रेल, तीन रेल की लाइन हमारी मंजूर है, एक इंच भी रेल की लाइन नहीं बिछी पिछले दस वर्षों में। जिन्होंने रेल ना बिछाई हो, जिन्होंने रेल ना चलवाई हो, वो रील की बात कर रहे हैं। ये मंत्री जी का जो आज वक्तव्य था वो अहंकार का प्रतीक था, हम निंदा करते हैं।